गवर्नमेंट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल Reasi में हमने मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट डॉक्टर गोपाल दत्त जी से बात की थी और उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहीं ना कहीं मेंशन किया था डॉक्टर राकेश रैना, जो बहुत ही प्रसिद्ध और बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर डॉक्टर हैं यहाँ पे इस हॉस्पिटल में, जहाँ पे लोग बहुत दूर दूर से यहाँ पर इलाज कराने के लिए आते हैं। और इनके एक्सपीरियंस में ऐसी कई चीज़ें बोली जाती हैं कि शायद डॉक्टर रैना जो है वो आपके हाथ की नब्ज़ पकड़ के ही बीमारी बता देते हैं। तो आज हमें सौभाग्य प्राप्त हुआ है डॉक्टर रैना से रूबरू होने का। आइए उनसे करते हैं खास बातचीत। तो अ, सबसे पहले डॉक्टर रैना जी, स्वागत है आपका JK news today में। तो अ, शुरुआत करते हैं आपकी शुरुआती दिनों से। कैसे आप डॉक्टर जो बने और किस तरह की चीज़ें जो थी आपको इंस्पायर करती थी?
देखिए, बचपन से ही मुझे इस प्रोफेशन का बहुत शौक था because it's a life saving profession. इससे हम ह्यूमन लाइफ को बचाते हैं।
जी।
तो मैंने अपना एम बी बी एस 1989 में ज्वाइन किया Srinagar medical college, G M C Srinagar में, और नाइनटीन नाइन्टी एटी नाइन दिसंबर को हमने पास आउट किया वहाँ एम बी बी एस। तो 1990 जनवरी में मैं Jammu आया।
हम्म, हम्म।
Jammu मेडिकल कॉलेज से मैंने इंटर्नशिप, हाउस जॉब, पी जी और रजिस्ट्रारशिप ये सारा उधर से ही किया, जी एम सी Jammu से।
हम्म, हम्म।
उसके बाद मैंने फील्ड ज्वाइन किया। फील्ड में मैक्सिमम इसी डिस्ट्रिक्ट में रहा हूँ, Reasi में, कटरा में, माता वैष्णो देवी भवन में मैं पाँच साल रहा हूँ और मैक्सिमम टाइम मैंने इसी डिस्ट्रिक्ट Reasi में दिया हुआ है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। तो, अ, जैसे डॉक्टर साहब आपके बारे में बोला जाता है कि आप नब्ज़ पकड़ के, अ, जो है वो बीमारी बता देते हैं, तो ये मेडिकल साइंस है या एक्सपीरियंस है, आप क्या कहेंगे इसको?
देखिए, मेडिकल जो डिपार्टमेंट है, फील्ड है, जो हमारा फील्ड है, इसमें तीन चीज़ें होती है, मेडिकल नॉलेज, इंट्यूशन और जजमेंट। ये तीन चीज़ें ज़रूरी होती हैं।
हम्म, हम्म।
बेसिक है मेडिकल नॉलेज, जब तक मेडिकल नॉलेज नहीं होगी तब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते हो। उसके बाद इंट्यूशन, इंट्यूशन विद एक्सपीरियंस आता है और जजमेंट भी विद एक्सपीरियंस आती है।
हम्म, हम्म। तो, अ, डॉक्टर साहब, आपकी करियर का सबसे, अ, इम्पोर्टेंट कहें या सबसे स्पेशल कहें या सबसे टफ केस क्या रहा है अभी तक?
सबसे टफ, सबसे टफ पीरियड जो रहा है वो माता वैष्णो देवी भवन में रहा है, क्योंकि माता वैष्णो देवी भवन में as a doctor it is a very difficult job, क्योंकि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन वहाँ एक्चुअली होता है। पेशेंट्स रात को भी आते हैं, दिन को भी आते हैं, वहाँ रुकती नहीं है यात्रा।
जी।
जैसे यहाँ हम नाइट पे कॉल पे होते हैं, कभी-कभी बुलावा, बुलावा आता है हफ्ते में दो दिन तीन दिन, वहाँ वैसा नहीं है। वहाँ हफ्ते के हफ्ते आपको रात को भी अटेंड करना है, दिन को भी अटेंड करना है। So that was the toughest stage. वहाँ पे हमने ड्यूरिंग that period हमने थ्रोम्बोलाइज किए हैं and that is perhaps the only dispensary Mata Vaishno Devi Bhavan जहाँ पे थ्रोम्बोलिसिस होता था हार्ट अटैक के पेशेंट्स का।
हम्म, हम्म।
डीसी शॉक दिए हैं हमने उधर और पेशेंट्स को बचाया, किसी की डेथ नहीं हुई अनफॉर्चुनेटली वहाँ।
तो सर किस तरह के ज़्यादा केसेस, जैसे डॉक्टर, अ, गोपाल दत्त जी ने भी बताया कि सांस लेने में प्रॉब्लम आती है या ह-, अ, चेस्ट में कंजेशन हो जाता है।
वहाँ पे जो मैंने देखा, मैं भवन की बात कर रहा हूँ, that was a very tough era. वहाँ बेसिकली जब पेशेंट चढ़ाई, जो जब यात्री चढ़ाई करता है तो वो कहता है मैंने श्रद्धा से जाना है। अगर हार्ट का पेशेंट भी है तो वो पैदल चढ़ जा, चढ़ के आता है, तो उनको प्रॉब्लम्स होती हैं। कई बार एमआई होता है, अस्थमा होता है, एरिथमियाज होते हैं, ठीक है, तो वो मैनेज करने पड़ते हैं उधर।
जी। तो, अ, डॉक्टर साहब एक सवाल और पूछूंगा आपसे। आप जैसा कि एक आप रियासी में हैं, आपके पास दूर-दूर से लोग आते हैं, कि आप ऐसा नहीं चाहेंगे किसी बड़ी मेट्रोपॉलिटन सिटी में जाकर आप वहाँ पे जाके प्रैक्टिस करें?
हाँ जी, हाँ जी, मेट्रोपॉलिटन सिटी। देखिए, मेरे लिए रियासी ही एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है, क्योंकि रियासी पर जो मुझे लव मिला है, रेस्पेक्ट मिला है, वो बड़े कम जगह मिलेगा, ठीक है। मैंने वैसे मेट्रोपॉलिटन सिटी में काम किया है, न्यू दिल्ली में मैंने बत्रा हॉस्पिटल में दो साल काम किया है और तीन साल टोटल मेट्रोपॉलिटन सिटी में काम किया है। वहाँ से सीख के मैं वापस आया हूँ up to my roots, so that I can serve the people जिन्होंने मुझे लव दिया है, बड़ा किया है और इस लायक बनाया है कि मैं उनको सर्व करूँ।
तो सर रियासी में किस तरह के स्पेशल केसेस आपने हैंडल किए हैं अभी तक?
रियासी में सब किस्म के केसेस हैं, एमआई है रियासी में, लेकिन एक जो टिपिकल डिजीज़ जो रियासी में मैंने देखी है वो हेरिडिटरी एंजियोएडिमा है, जो कि बहुत एक रेयर डिजीज़ है। उसके चार पांच केसेस हमने यहाँ ट्रीट किया, उनकी लाइफ सेव की है। उनमें सांस रुक सकता था और वो मर सकते थे, उनको हमने इंजेक्शन एक दिया जो बड़ा महंगा है, कोई फिफ्टी थाउजेंड का फ्री में दिया है, किसी ऑर्गेनाइजेशन ने हमें डोनेट किया था। So hereditary angioedema is a rare disease जो है मैंने यहीं देखी है और कहीं नहीं देखी मैंने अपने कैरियर में।
तो, अ, आपका ज़्यादा समय नहीं लेंगे क्योंकि डॉक्टर का वक्त जो है बहुत कीमती होता है, आपको फ़ोन आ रहे हैं, तो, अ, हम आपसे यहीं पर इजाज़त लेते हैं। थैंक यू सो मच हमसे बात करने के लिए डॉक्टर साहब।
Thank you, नमस्कार, थैंक यू सर.
तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर रैना जी। ऑब्वियसली ये, अ, बहुत ही पॉपुलर और फेमस डॉक्टर हैं, इन्हें कॉल्स आ रही है, हम ज़्यादा इनका समय नहीं ले सकते हैं। हमने इनसे बात की और जाना कि किस तरह के केसेस जो है इन्होंने हैंडल किए, इनकी जर्नी जो है कहाँ से शुरू हुई और क्यों ये रियासी में आज भी हैं। तो इसी तरह की और भी स्पेशल अपडेट्स के लिए, स्पेशल रिपोर्ट्स के लिए आप देखते रहिए JK News Today। मैं मुक्ति शर्मा, कैमरामैन काका राम के साथ, साइनिंग ऑफ।